हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं HCL TECH के सेकंड क्वार्टर के नंबर्स के बारे में। तो दोस्तों HCL TECH के सेकंड क्वार्टर के नंबर्स जो है वो आउट हो चुके हैं एंड किस प्रकार के नंबर्स निकल के आए हैं उसके बारे में बात करेंगे। कंपनी के द्वारा डिविडेंड की घोषणा भी की गई है एंड नतीजे डेफिनेटली आपको चौंकाते हुए भी देखने को मिलेंगे जिस प्रकार के निकल के आए हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला, तो पूरा देखिएगा। फ्रेंड्स अगर आप चैनल से पहली बार जुड़े हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको वीडियो बढ़िया लगता है तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाइएगा। तो friends HCL Tech, HCL Tech से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बात, सी IT companies के जो इस बार नंबर्स आपको आते हुए देखने को मिलेंगे वो डेफिनेटली दिखाएंगे कि रोड टू रिकवरी जो है वो स्टार्ट होती हुई देखने को मिली है, या फिर कह सकते हैं कि अभी भी रिकवरी के जो साइन है वो नज़र नहीं आ रहे इस सेक्टर के अंदर। Because IT stocks definitely one of those रहते हुए देखने को मिले जिन्होंने सबसे ज़्यादा खराब प्रदर्शन किया। और अब नंबर जब आपको HCL TECH के आते हुए देखने को मिलेंगे तो यहाँ पर हम यही नोटिस करना सबसे ज़्यादा पहले पसंद करेंगे कि नंबर्स से देख, नंबर्स को देखकर क्या अब आगे की सिचुएशन क्लियर होती है कि नहीं। तो सबसे पहले हम रेवेन्यू के ऊपर बात कर लेते हैं। तो दोस्तों जो कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन आता हुआ देखने को मिला है, आ, सब नंबर्स करोड़ में ही है। तो अगर आप 30 सितंबर 2021 यानी पिछले क्वार्टर का, पिछले साल के नंबर्स आप देखेंगे तो कंपनी ने करीबन 20,655 करोड़ रुपीस का दोस्तों यहाँ पर रेवेन्यू पोस्ट किया था। और दोस्तों वो अगर इस बार आप देखेंगे बढ़ के करीबन 24,686 करोड़, यानी कंपनी के रेवेन्यू के अंदर तो आपको एक अच्छी खासी जंप आती हुई देखने को मिल गई है, क्लोज टू 4,000 करोड़। तो ये आपको अच्छी खासी देखिए जंप आती हुई देखने को मिली है। अब अगर बात करें कंपनी के नंबर्स पिछले क्वार्टर से यानी Q1 से कंपेयर करके तो 23,464 करोड़ का दोस्तों कंपनी का रेवेन्यू था जो बढ़ के 24,686 करोड़ का हो गया। यानी कंपनी के रेवेन्यू में आपको साफ साफ देखने को मिलेगा क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे एंड वाई ओ वाई बेसिस पे दोनों में आपको जंप आती हुई देखने को मिली है। टोटल इनकम देखते हैं। टोटल इनकम ये है दोस्तों, टोटल इनकम दोस्तों पिछले साल कंपनी की 20,895 करोड़ थी, जो इस बार आपको देखने को मिलेगा बढ़ के 24,922 करोड़ हो गई है। तो ये भी साफ-साफ नजर आता है कि कंपनी की जो साल भर साल की टोटल इनकम है वो आपको इंक्रीज होती हुई देखने को मिली है। यहीं अगर बात करें पिछले क्वार्टर की तो 23,873 करोड़ था, जो बढ़ के 24,922 करोड़ हो गया है। तो नंबर्स से एक बात तो दोस्तों साफ-साफ निकल के यही आ रही है कि जो कंपनी के नंबर्स है वो definitely in terms of revenue and in terms of income दोनों क्वार्टरली और वाई ओ वाई दोनों में दोस्तों आपको देखने को मिलेगा इंक्रीज होते हुए ही देखने को मिले। बात करते हैं दोस्तों कंपनी के टोटल एक्सपेंसेस की, फिर बात करेंगे यहाँ पे प्रॉफिट के बारे में। तो दोस्तों पिछले साल तक कंपनी का जो टोटल एक्सपेंस था वो 16,794 करोड़ का था। 16,794 करोड़ से बढ़ के दोस्तों कंपनी का जो एक्सपेंस है वो 20,338 करोड़ होता हुआ देखने को मिला है। एक्सपेंस बढ़ना कोई बड़ी बात नहीं है, बट आपको इसके बाद का जो नंबर होता है पीबीटी का, यानी प्रॉफिट बिफोर टैक्स, उसकी बात हम इंपॉर्टेंटली करेंगे क्योंकि इस ये दिखता है कि यहाँ कंपनी का एग्जैक्ट प्रॉफिट कितना आता हुआ देखने को मिला है। टैक्स को हम बाद में बात, बात करेंगे पीएटी के बारे में, बट पीबीटी इंपॉर्टेंट है। सो पिछले क्वार्टर में कंपनी का दोस्तों जो एक्सपेंस आया था वो करीबन 19,536 करोड़ का था, यानी कंपनी का एक्सपेंस तो बली बढ़ा है, लेकिन इसके बाद का फिगर देखिए जो है प्रॉफिट बिफोर टैक्स का ये वाला फिगर, पिछले साल दोस्तों कंपनी का पीबीटी था 4101 करोड़, 4101 करोड़ दोस्तों कंपनी का प्रॉफिट बिफोर टैक्स आया था, जो बढ़ के आपको देखने को मिलेगा 4584 करोड़। इसका मतलब क्या है कि कंपनी का दोस्तों जो प्रॉफिट है वो आपको बढ़ता हुआ देखने को मिला है साल भर साल। क्वार्टर क्वार्टर देखिए 4337 करोड़ का दोस्तों जो कंपनी का यहाँ पे मुनाफा था वो 4584 करोड़, यानी नंबर्स तो डेफिनेटली अच्छे आते हुए देखने को मिले। क्यू ऑन क्यू भी दोस्तों कंपनी का प्रॉफिट बढ़ा है, वाई वाई भी बढ़ा है, लेकिन ये जो है फिगर वो था पीबीटी यानी प्रॉफिट बिफोर टैक्स। अब टैक्स को काटने के बाद कंपनी का कितना प्रॉफिट बचता है उसकी बात करते हैं। तो जिसकी दोस्तों अब हम बात करेंगे वो करेंगे profit for the period. Tax expense काटने के बाद प्रॉफिट फॉर द पीरियड कितना रहता हुआ देखने को मिला है वो देखेंगे। तो प्रॉफिट फॉर द पीरियड 3263 करोड़ था दोस्तों पिछले साल, अब वो बढ़ के 3487 करोड़ हो गया है। और जो पिछले क्वार्टर में 3281 करोड़ का दोस्तों कंपनी का प्रॉफिट था वो बढ़ के 3487 करोड़। बहुत ज़्यादा कोई खास बढ़त आती हुई देखने को नहीं मिली है, क्लोज टू 200 करोड़ आपको देखने को मिलेगा आ, साल भर साल, और क्वार्टर क्वार्टर दोनों 200-200 करोड़ के आसपास जो है कंपनी का मुनाफा बढ़ता हुआ देखने को मिला है। बहुत ज़्यादा बढ़त नहीं है बट दोस्तों बढ़त आई है, ये बात बेहद इंपॉर्टेंट है। और डेफिनेटली साइन ऑफ रिकवरी जो मैं कह रहा था वो डेफिनेटली नजर आते हुए देखने को मिल रहा है इस नंबर्स पे। बहुत ज़्यादा देखिए आप कह नहीं सकते कि कंपनी के ताबड़तोड़ नंबर्स आ गए, बट ये अच्छी बात है कि जो एक्सपेक्टेशंस थी उसके आसपास नंबर्स निकल के आ गए हैं एंड ये बात बेहद इंपॉर्टेंट है। सो, अब यहाँ पर नंबर्स दोस्तों बढ़ते हुए देखने को मिले क्वार्टर क्वार्टर और वाई वाई, लेकिन कंपनी का ईपीएस अर्निंग पर शेयर कितना रहा है और बाद में बात करेंगे डिविडेंड की। तो फ्रेंड्स कंपनी का आप ईपीएस देखेंगे तो ईपीएस पिछले साल तक कंपनी का जो रहा वो 12.01 का रहा, जो इस बार आपको देखने को मिलेगा 12.88 का हो चुका है। और जो 12.12 का था पिछले क्वार्टर में वो 12.88। सी ईपीएस बढ़ रहा है, ईपीएस ऑलमोस्ट आप साल पर साल देखेंगे तो 0.87 पॉइंट बढ़ गया है, और जो अगर आप क्वार्टर क्वार्टर देखेंगे तो वो भी एक अच्छी खासी बढ़त दिखाता हुआ देखने को मिला है, क्लोज टू 0.76। तो ईपीएस बढ़ रहा है, यानी स्टॉक का प्राइस दोस्तों अगर यहाँ पे आपको आने वाले समय में बढ़ता हुआ देखने को मिलता है तो वो जस्टिफाई हो जाएगा, क्योंकि कंपनी का हर अर्निंग बढ़ती हुई देखने को मिली है पर, प्रति शेयर पर शेयर, तो ये बात इंपॉर्टेंट है। तो अच्छा, तो दोस्तों आपको नंबर्स के अगर मैं एक बात कहूँ समझ, तो नंबर्स आर क्वाइट डिसेंट, बहुत अच्छे भी नंबर्स नहीं कह सकते बट डिसेंट नंबर्स आते हुए देखने को मिले हैं। और इस बाज़ार में अगर डिसेंट नंबर्स भी आ जाते हैं तो आई थिंक एक बहुत बड़ा पॉजिटिव है। तो या ये आप बिल्कुल कह सकते हैं कि हाँ, जो आईटी ख़राब कर रहा था Q2 में तो ये नज़र आता हुआ देखने को मिला है कि थोड़ी थोड़ी रिकवरी नज़र आ रही है।
अब बात करते हैं दोस्तों डिविडेंड के बारे में। तो दोस्तों कंपनी के द्वारा जो डिविडेंड अनाउंस किया गया है वो interim dividend of rupees ten rupees per equity share, दस रुपये प्रति इक्विटी, दस रुपये प्रति इक्विटी शेयर जो है दोस्तों कंपनी के द्वारा यहाँ पर डिविडेंड का अनाउंस कर दिया गया है। प्लस रिकॉर्ड डेट भी कंपनी ने कह दिया है कि ट्वेंटी अक्टूबर, बीस अक्टूबर रिकॉर्ड डेट रहती हुई देखने को मिलेगी और कंपनी जो है वो पेमेंट करती हुई देखने को मिलेगी by second of November twenty twenty two. तो ये डेट्स जो है वो इंपॉर्टेंट आपको याद रखनी है, यानी आने वाले आठ दिन के अंदर आपको रिकॉर्ड डेट भी आती हुई देखने को मिल जाएगी और जो पेमेंट है वो दो नवंबर तक कंपनी जो है वो कर भी देगी। तो ये डेट्स जो है वो इंपॉर्टेंट आपको याद रखनी है। अब अगर बात करें कल के टारगेट्स के ऊपर कि किस प्रकार से शेयर कर सकता है। सो फ्रेंड्स बिफोर नंबर्स आज काउंटर जो था वो बढ़िया करता हुआ देखने को मिला। ज़रूर जो हाइज लगे थे आज ऑलमोस्ट 963.90 के, वहाँ से ज़रूर दोस्तों दस रुपये की एक आपको गिरावट आई और कह सकते हैं स्टॉक नीचे आया, बट ओवरऑल स्टॉक ठीक करता हुआ देखने को मिला। आज fourteen point four zero rupees one point five three percent बढ़ा है। लेकिन जैसा मैंने कहा शुरुआत में भी कि IT stocks काफ़ी ख़राब किए हैं। सी छः महीने में पंद्रह परसेंट नीचे आया है, साल की शुरुआत से अट्ठाईस तीस परसेंट नीचे आया है और रिटर्न्स तो एक साल में आप देखेंगे तो वो एकदम से गायब होते हुए देखने को मिल गए, नेगेटिव रिटर्न्स दिए। तो यही दोस्तों दिक्कत रही है, बट नंबर्स मुझे लगता है कि ठीक आते हुए देखने को मिले। एंड HCL TECH अपने आप में देखिए एक बढ़िया कंपनी है, इसका बावन हफ्तों का ही ऑलमोस्ट आपने तेरह सौ चालीस रुपये का देखा है और अभी बावन हफ्तों का लो आसपास ट्रेड कर रहा है। तो ये ज़रूर है कि मैं आपको ये कहूँगा कि धीरे धीरे करके अक्यूमुलेट कर सकता है, अच्छी कंपनी है, लॉन्ग टर्म में I don't think कि बहुत कोई दिक्कत आने वाली है। तो नंबर्स के हिसाब से तो यही है कि लॉन्ग टर्म का अगर आपका व्यू है तो डेफिनेटली इन लेवल्स पर अगर खरीदारी भी करेंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट ओवरऑल जैसा मैंने कहा कि कंपनी अच्छी तो आपको लंबी अवधि के लिए देखना पड़ेगा। कल किस प्रकार से करेगा तो कल मुझे लगता है कि पॉजिटिव मोमेंटम आना चाहिए, बट डेफिनेटली देखना पड़ेगा क्योंकि आज थोड़ा बहुत बढ़ गया था और लास्ट फाइव डेज़ में आप देखेंगे तो स्टॉक में ओवरऑल गिरावट ही आई है। तो एज सच मुझे लगता नहीं कि ज़्यादा और गिरावट बननी चाहिए, बट हाँ अगर मार्केट सही रहा तो ये भी सही करता हुआ देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। आपका क्या मानना है एचसीएल के नंबर्स पर जरूर कमेंट करके बताइएगा। Thank you friends watching this video.